मतुरा के कस्पा गोवर्धन में गंतंतर दीवस के मोके पर निकाली गई तिरंगा यात्रा में शेतर के भाश्पा विधायक के बेटे की मुझूद्गी में नाथुराम गोड से जिंदाबाद के नारे लगाए जाने का मामला सामने आया है तिरंगा यात्रा में शहीद बगत सिंग और चंदर शेकर आजाद के अलावा नाथुराम गोड से और वीर सरवार कर जिंदाबाद के नारे भी लगाए यह वीडियो सोशल मीडिया पर भी वायरल हो रहा है तिरंगा यात्रा निकानले को लेकर कोई अनुमती भी नहीं ली गई थी फिलाल पुलिस और प्रशासर ने अधिकारी मामले में जाच के बाद विदीक कारेवाही की बात कह रही है जानकारी के मुताबिक कस्बा गोवर्धन में रविवार को गंतंत दिवस के मोके पर मुरारे लाल स्कूल से एक तिरंगा यात्रा निकाली गई जिसमें गोवर्धन शेतर के भाश्पा विधायक कारिंदा सिंग के पूतर सुनील भी शामिल थी उनके साथ चल रहे समर्थक जोर जोर से नारे लगा रहे थे कि हम क्या चाहते आनार सी नागरिक्ता कानून लागू हो इस यात्रा में शामिल लोगों ने यहां से यात्रा शुरू की वहीं समाप की लेकिन इस दोरान सभी ने एक जुठो कर शहीद भगत सिंग चंदरशेखराजाद वीर सवारकर जिनदाबाद के साथ ही नाथू राम गोड से जिनदाबाद के नारे भी लगाए इस संबन में जब पुलिस श्यत्रादिकारी गोवर्धिन वरुन कुमार से बात की गई तो उन्होंने बताया कि कस्मे में रैली निकानने की कोई परमिशन नहीं ली गई थी उन्होंने बताया कि एक वीडियो हमें भी मिला है जिसमें गोड से जिनदाबाद के नारे लगे हैं सियो गोवर्धिन ने बताया कि मामले की जांच की विरीवी कारवाई की जाएगी मतुरा से सवदाचा जाहिद सेयद के रिपोर्ट निकाली गई है कहां से कहां तक निकाली गई है क्या उसमें नाफियों ये नारे लगाई थे हैं जैन्दाबाद के लगए किसी के मुर्दाबाद के फिर्म लगाएं अगर हम जिन्दाबाद के लगा सकते राउल गांदी भीड सावर करके लोग सवा में खड़े ओकर नारी लगा सकता है मुर्दाबाद के पर तोस्ते सवाल करना चाहिए और मैं आपी से एक सवाल करना चाहता हूं अब मुझे एक सवाल का जवाब दीजिए क्या कोई ऐसा व् या इंञार निए बार्केहों को संझाते रहें आइंजा करो उचिण करो किसी से मतलड़ो और अंग्रेजियों के लिए हिंसा कर वाई इचलर को भई मारो ऐसा क्योड़ के लिए समाना चाहिए परमीश्टीया आप द्रपास में परमीश्टीया परमीश्टीया बगने ज़ जोती गार्डन, वोल्ड-class catering, centrally air-conditioned, lush green lawns, state-of-the-art lightning, a perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden, a JBD Banquets Enterprise.